आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following objects are not used to determine that organism existed in the past? पूछा गया है कि कौन सा ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसको यूज नहीं किया जाता है पास्ट के ऑर्गेनिजम्स के बारे में जानने के लिए। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस गिवन है। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है फॉसिल। FOSSILS जो है ये प्राइम इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर है, या फिर हम कह सकते हैं कि प्राइम इम्पोर्टेंट एक फीचर है जिसके थ्रू हम लोग जान सकते हैं कि किस तरीके से पास्ट में ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो लिव करते थे, उनमें क्या सिमिलैरिटीज था, क्या डिसिमिलैरिटीज था और क्या चीज़ उनमें पाया जाता था जो आज नहीं पाया जाता है और बाकी सब सब्सटेंस। इसलिए ये जो है ये एज ए प्रूफ यूज किया जाता है। वही नेक्स्ट है जो कि मीटियोर्स है। लेकिन मीटियोर जो है ये वन काइंड ऑफ इवेंट था जो कि पास्ट में हुआ था और इससे कोई इवोल्यूशन या फिर हम कह सकते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिज्म का रिलेशन जो है वो नहीं पाया जाता है। इसलिए मीटियोर्स का यूज जो है वो एविडेंस प्रोवाइड करने के लिए नहीं किया जाता है। तो हमारा करेक्ट आंसर भी यहाँ पे मीटियोर हो जाएगा। वहीं पे क्लॉज एंड टारपिट का बात करें तो क्लॉज जो है ये भी इवोल्यूशन रिलेशन को शो करता है और कौन से ईयर में वो पाया गया था, किस एनिमल का था, ये सारे सब्सटेंसेस जो हैं वो रिसर्च में यूज किए जा सकते हैं। वहीं फुटप्रिंट्स जो है ये भी बेसिकली सेम चीज़ है जो कि इवोल्यूशन के लिए यूज किए जा सकते हैं कि किस तरीके से फुट जो है वो पहले के टाइम में हुआ करता था, उसमें क्या इवॉल्व आया है और किस तरीके से उनके मार्किंग्स जो है वो किए जाते हैं। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें जो है वो यूज होती हैं एक्सेप्ट जो हमारा मीटियोर्स है, और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।